हेलो बच्चों, कैसे हैं आप? उम्मीद है आप सभी बहुत अच्छे होंगे और घर पर खूब अच्छी पढ़ाई कर रहे होंगे। तो मेरे प्यारे बच्चों, आज हम स्टार्ट करते हैं क्लास 6 एनसीईआरटी साइंस का सेकंड चैप्टर। उसका नेम क्या है? कंपोनेंट्स ऑफ फूड, मीन्स भोजन के संग्राहक। भोजन में क्या-क्या होता है? जैसे भोजन में हम लोग क्या-क्या लेते हैं? जब चपाती खाते हैं तो हम लोग क्या लेते हैं? कार्बोहाइड्रेट। दाल खाते हैं तो क्या लेते हैं? प्रोटीन, है ना। और अगर हम घी या और भी चीज़ें खाते हैं तो फैट लेते हैं। दूध पीते हैं तो उसमें हम कार्बोहाइड्रेट भी लेते हैं, फैट भी लेते हैं, प्रोटीन भी लेते हैं, मिनरल्स भी लेते हैं और विटामिन्स भी लेते हैं, ठीक है ना। वैसे तो इनको हम क्या कहते हैं? इनको कहते हैं Nutrients. कौन-कौन से Nutrients होते हैं जो हमारी बॉडी के लिए ज़रूरी होते हैं? वो हैं कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, फैट, विटामिन्स और मिनरल्स, ठीक है। तो आज हम इस चैप्टर को स्टार्ट करते हैं और इसमें हम बहुत सारी चीज़ें सीखेंगे, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। In chapter 1 we made list of food items that we eat. Chapter 1 में हमने क्या-क्या सीखा था? हमने बहुत सारी टेबल बनाई थी, फूड आइटम की लिस्ट बनाई थी जो कि हम अलग-अलग देश के अलग-अलग रीजन में खाते हैं। We also identified food items eaten in different parts of India, वही बात कह रहे हैं। And mark these on its map, और जो इंडिया का मैप है, भारत का नक्शा है, उसमें हम उनको मार्क भी किए हैं, ठीक है। आगे क्या कह रहे हैं? A meal could consist of chapati. कह रहे हैं आ मैंने एक मील माने भोजन, मील मीन्स क्या होता है? भोजन, M E A L meal, meal means भोजन। Could consist, उसमें हो सकता है, कंसिस्ट माने रखना, होना, ठीक है, हो सकता है क्या क्या? चपाती, दाल, ब्रिंजल करी मतलब बैंगन का भरता, और भी बहुत सारी चीज़ें। एंड अदर मे बी राइस, चावल भी हो सकता है, सांभर भी हो सकता है। And a vegetable preparation of lady finger, और भिंडी की सब्जी हो सकती है। येट फिर भी another meal could be appam, कोई दूसरा तरह का भोजन अप्पम भी हो सकता है। फिश करी, ये फिश करी भी हो सकती है, मतलब मछली का भोजन। एंड, वेजिटेबल्स और हरी सब्जियां भी हो सकती हैं या सब्जियां भी हो सकती हैं। देखिए ये एक थाली बनी हुई है, यहाँ पर थाली में भोजन दिखाया गया है। यहाँ पर देखिए इसमें जो है हम जहाँ जहाँ टिक करेंगे वहाँ पर क्या होगा वो हम बताएंगे। जैसे यहाँ पर देखिए ये क्या है, एक चपाती के लिए है, ये चपाती बनी हुई है। इधर यहाँ पर ये दाल की कटोरी हो गई, ये एक सब्जी हो गई। तो जनरली जब खाना दिन में बनता है तो कम से कम इतनी चीज़ें होती ही हैं। और कहीं कहीं पर क्या होता है कि इसके साथ में चावल वगैरह भी हो सकता है, है ना, चावल भी खाते हैं या सलाद भी लेते हैं, ठीक है। और साथ में दही भी हो सकता है, रोटी जो होती है चपाती वो घी से चुपड़ी हुई हो सकती हैं, है ना। तो जिसको जैसा पसंद है वो उस तरीके का भोजन लेता है। अब हम इसमें एक एक्टिविटी करेंगे, एक्टिविटी वन। एक्टिविटी वन में क्या बताया गया है, our meal usually have at least one item made of same kind of grain. हमारे भोजन में usually have at least one item, कम से कम एक आइटम तो ऐसा होगा ही हमारे भोजन में जो ग्रेन माने अनाज से बना होगा। अनाज मतलब जैसे गेहूं है, मक्का है, बाजरा है, चना है, इनसे बना हुआ। और हम लोग क्या लेते हैं, गेहूं से बनी हुई रोटियां खाते हैं, ठीक है ना, उसके लिए बता रहे हैं। Other item could be a dal, और दूसरा आइटम क्या हो सकता है, दाल हो सकती है, और अ डिश ऑफ मीट, या हो सकता है कि मीट का कोई बना हो, एंड वेजिटेबल, और वेजिटेबल भी हो सकती है, जैसे कुछ लोग भिंडी की सब्जी बना लेते हैं या कद्दू की सब्जी बना लेते हैं या लौकी की सब्जी बना लेते हैं, ठीक है ना। It may also include items like, अब इसमें क्या क्या जरूर, it may also include, इसमें ये भी हो सकता है कौन कौन से आइटम और जुड़े हों। कर्ड, अभी जैसा हम बता रहे थे, कर्ड मीन्स दही, बटर, बटर मीन्स मक्खन, मिल्क दूध एंड पिकल्स। हाँ, बहुत सारे ऐसे बच्चे भी होते हैं जिनको अचार बहुत पसंद होता है। Some examples of meal from different region are given in table two, two point one. कह रहे हैं कि कुछ भोजन के जो उदाहरण हैं, एग्जाम्पल हैं, भारत के भिन्न भिन्न क्षेत्रों के, वो टेबल 2.1 में दिए हुए हैं, ठीक है। टेबल 2.1 देखते हैं। देखिए ये टेबल 2.1 बनी हुई है और इसमें जो है दो रीजन का, दो स्टेट का भोजन दिया हुआ है। एक पंजाब का दिया हुआ है, किसका दिया हुआ है? एक पंजाब का और एक आंध्र प्रदेश का दिया हुआ है, ठीक है ना। अब पंजाब के भोजन में क्या-क्या है देखिए यहाँ पर मक्के की रोटी, ठीक है, और दाल में क्या है? अच्छा, मक्के की रोटी क्या है? आइटम ऑफ ग्रेन है। क्या है? आइटम ऑफ ग्रेन, ग्रेन माने अनाज से बना हुआ, ठीक है ना। और दाल या मीट में यहाँ पर क्या सबसे ज़्यादा पसंद करते हैं? राजमा। आप लोग भी राजमा बहुत पसंद करते हैं, ठीक है। राजमा को किडनी बीन्स भी कहते हैं। वेजिटेबल मतलब सब्जी में क्या लेते हैं लोग? सरसों का साग बहुत फेमस है पंजाबी भोजन में, मक्की दी रोटी सरसों दा साग, सुनते हैं ना। और दूसरे भोजन में जो और दूसरी चीज़ें, दूसरे आइटम्स होते हैं उसमें कर्ड और घी, ठीक है ना। इसके अलावा जब आंध्र प्रदेश का हम भोजन देखते हैं तो यहाँ पर क्या आ जाता है, इसमें ग्रेन कौन सा यूज करते हैं? सबसे ज़्यादा राइस यूज होता है। और दाल में यहाँ पर तुअर दाल यूज होती है। तुअर दाल मतलब हम अरहर की दाल की बात कर रहे हैं। और सब्जी में यहाँ पर बता रहे हैं सबसे ज़्यादा लोग कुंदरू पसंद करते हैं। और अदर आइटम में बटर मिल्क मतलब मट्ठा, घी और पिकल माने अचार पसंद करते हैं, ठीक है ना। अब यहाँ तीसरा ये जो कॉलम खाली है ना, इसमें आप लोग खुद भरेंगे अपना किसका, छत्तीसगढ़ का। छत्तीसगढ़ में ग्रेन में सबसे ज़्यादा क्या यूज होता है पता है ना? छत्तीसगढ़ को क्या बोलते हैं? धान का कटोरा। <clears throat> तो सबसे ज़्यादा यहाँ पर राइस का इस्तेमाल होता है। तो यहाँ पर भी क्या आ जाएगा, यहाँ पर आप भरेंगे तो राइस आ जाएगा, ठीक है ना, राइस। हाँ, और इसी तरह से जब हम आइटम आप दाल की बात करते हैं तो यहाँ पर भी तुअर दाल आ जाएगी। क्या आ जाएगी? तुअर दाल या अरहर की दाल जिसकी बात हम करते हैं। वेजिटेबल में यहाँ सबसे ज़्यादा किसका प्रयोग करते हैं लोग? यहाँ प्रयोग करते हैं एक तो ब्रिंजल का, ब्रिंजल माने बैंगन, किसका प्रयोग करते हैं? ब्रिंजल का। दूसरा किसका प्रयोग करते हैं? कद्दू का, ठीक है ना, कद्दू का भी प्रयोग होता है। तीसरा वाटर गार्ड, कद्दू को क्या कहते हैं? पंपकिन। वाटर गार्ड लौकी का प्रयोग होता है, डोड़ का प्रयोग होता है ना। और अदर में यहाँ पर भी सबसे ज़्यादा क्या यूज होता है? घी और दूध, ठीक है ना। तो यहाँ पर क्या आ जाएगा? घी, ठीक है, घी और मिल्क, ठीक है ना। कर लेंगे ना बच्चों, ठीक है।
तो इसको आप लोग भरिएगा खुद से। और इसके बाद फिर इसके नीचे कॉलम बढ़ा करके अगर आप किसी और स्टेट को बिलोंग करते हैं, जैसे हमें पता है कुछ बच्चे यहाँ पर उड़ीसा के भी हैं अपने यहाँ, ठीक है ना, कुछ बच्चे यूपी के हैं, कुछ बिहार के हैं, तो आप लोग अपने अपने स्टेट के लिए ज़रूर लिखिएगा इसमें कॉलम जोड़ करके। पहले पंजाब हो जाएगा, फिर आंध्र प्रदेश हो जाएगा, फिर छत्तीसगढ़ हो जाएगा, फिर उसके नीचे अगर आप बिहार के रहने वाले हैं तो बिहार का, उड़ीसा के रहने वाले हैं तो उड़ीसा का, वेस्ट बंगाल के हैं तो वेस्ट बंगाल का, यूपी के हैं तो यूपी का, ठीक है ना। जहाँ के रहने वाले हैं, जिस स्टेट के रहने वाले हैं, उसका एक कॉलम बढ़ा के आपको करना है। तो टोटल आपको चार कॉलम इसमें करने हैं। नंबर वन पंजाब, नंबर दो आंध्र प्रदेश, नंबर थ्री छत्तीसगढ़ और नंबर फोर्थ में आपका अपना खुद का स्टेट जहाँ के आप और आपके पिताजी रहने वाले हैं, दादाजी रहने वाले हैं, ठीक है ना। तो अब हम आगे इसमें बात कर रहे थे, कहाँ पर हम बात कर रहे थे टेबल 2.1 की। तो टेबल 2.1 हमने समझ लिया है। आगे क्या कह रहे हैं यहाँ पर देखिए, कहाँ से हमें देखना है, ये लिखा हुआ है ना, select select food items you depicted on the map in chapter one. तो चैप्टर वन में आपको एक एक्टिविटी करने को कही गई थी, शायद आपने किया भी होगा कि भारत का एक आपको मैप बनाना है, उसमें आपको स्टेट का बनाना है और उन स्टेट का जो एरिया आता है उस एरिया के अंदर आपको केवल इतना लिख देना है कि उस स्टेट का नाम क्या है। जैसे मान लीजिए मान लीजिए छत्तीसगढ़ है तो छत्तीसगढ़ लिखा और उसके अंदर उसके नाम लिख दीजिए कि वहाँ पर कौन कौन सा खाना में क्या क्या चीज़ें खाई जाती हैं। तो जैसे राइस है, चपाती है, है ना, और तुअर दाल है, और भिंडी की सब्जी है, पंपकिन की सब्जी है, मिल्क है, ठीक है, कर्ड है, इसको आप शो करिएगा। डिपिक्ट मीन्स क्या होता है बच्चों? डिपिक्टेड माने किसी चीज़ को शो करना, किसी चीज़ को वहाँ पर दर्शाना, वहाँ मैप में लिख देना या टेबल में लिख देना, इसको कहते हैं डिपिक्टेड, ठीक है। Add some more meal to this list and enter these in table point two point one. अभी हमने आपको बताया ही है, यहाँ पर भी कह रहे हैं कि टेबल 2.1 में और लाइनें ऐड करके और आप जो है कुछ और स्टेट के भोजन के बारे में लिखिएगा, ठीक है ना। तो आपको हमने पहले ही कह दिया है करने को। अब आगे देखिए अगले पैराग्राफ में क्या कह रहे हैं, sometimes we may not really have all this variety in our meal. कभी कभी ऐसा भी हो जाता है कि हमारे खाने में ये सारी वैरायटी नहीं होती है वास्तव में, ठीक है ना।
If we are travelling, कब नहीं होती? जब हम ट्रैवलिंग कर रहे होते हैं, हम सफ़र कर रहे होते हैं तो हमको नहीं मिलता है, हमें कुछ और ही मिल जाता है। जैसे हम सफ़र कर रहे हैं ट्रेन में, अब हमको जो है रोटी सब्जी दाल चावल चाहिए, नहीं मिल रहा है, तो वहाँ पर क्या मिल जाता है आपको? कभी समोसे मिलते हैं, कभी आलू गुंडा मिल जाता है, कभी आपको पकौड़े मिल जाते हैं, कभी और सारी चीज़ें मिल जाती हैं। तो वो आप जो है फिर क्या करते हैं, जब भूख लगी होती है तो आप वो खरीद करके खाते हैं। तो उसी के लिए बता रहे हैं, we may eat whatever is available on the way. हम क्या खाते हैं? जो कुछ भी रास्ते में अवेलेबल होता है हम वही खाते हैं। What ever means जो कुछ, वी मे ईट हम खा सकते हैं, what ever जो कुछ, is available वहाँ पर मौजूद हो, ऑन the way रास्ते में। It may not be possible ये संभव नहीं हो सकता, फॉर सम ऑफ अस हम में से कुछ लोगों को, टू ईट सच कि खाएं, सच माने ऐसा, अ वैरायटी ऑफ आइटम इस तरह के खाने को खाएं, मोस्ट ऑफ the time हमेशा, मोस्ट ऑफ the time माने ज़्यादातर समय, ठीक है। There must be some reason, there must be some reason क्या मतलब हो सकता है? इसके कुछ कारण जरूर होंगे। There must be some reason का मतलब इसके कारण जरूर होंगे। दो यद्यपि, यद्यपि इसके कारण कुछ कारण जरूर होंगे। Why meals usually consist of such a distribution, why meals usually consist of such a distribution, do you think that our body need different kind of food for some special purpose. तो यहाँ पर बता रहे हैं कि why meal usually consist of such a distribution, भोजन में हमारे अलग-अलग तरह की वैरायटी के खाने की आवश्यकता क्यों होती है, हमें वहाँ पर उसका डिस्ट्रीब्यूशन क्यों करना पड़ता है। जैसे हम चपाती ही क्यों खाते हैं, अकेले चपाती क्यों नहीं खाते, चपाती और दाल भी साथ में होनी चाहिए, सब्जी भी साथ में होनी चाहिए, सैलेड भी साथ में होना चाहिए, ठीक है ना। सारी चीज़ें हमको क्यों चाहिए। या हम, अ, शाम को दूध भी पीते हैं, छोटे बच्चे तो दिन में कई बार दूध पीते हैं, तो दूध क्यों पीते हैं। तो हम जितनी चीज़ें लेते हैं, आप जानते हो क्यों लेनी पड़ती है। Do you think, यही कह रहा है, do you think तुम सोचते हो, that our body needs different kind of food, हमारा जो शरीर है उसे भिन्न भिन्न प्रकार के भोजन की आवश्यकता होती है। सम स्पेशल पर्पज, कुछ विशेष कारणों के लिए, विशेष उद्देश्य के लिए, ठीक है ना। जैसे हम दाल क्यों खाते हैं, अगर हम बात कहें दाल क्यों खाते हैं या राजमा क्यों खाते हैं, सोयाबीन क्यों खाते हैं, तो जितनी भी दालें हैं, राजमा है, सोयाबीन है, इनसे क्या मिलता है हमको? प्रोटीन मिलता है बच्चों। और प्रोटीन का काम क्या होता है? प्रोटीन के दो काम होते हैं। एक तो प्रोटीन ब्लड बनाता है हमारे शरीर में, और दूसरा काम प्रोटीन का क्या होता है? हमारे शरीर की मरम्मत करना। मरम्मत मीन्स जब कभी हमें किसी कारण से चोट लग जाती है तो उस घाव को भरने का काम कौन करता है? प्रोटीन करती है, ठीक है ना, समझ गए। अच्छा, जैसे हम कार्बोहाइड्रेट क्यों लेते हैं, कार्बोहाइड्रेट का रीजन क्या है भाई? कार्बोहाइड्रेट के लिए हम क्या क्या लेते हैं? रोटी खाते हैं तो कार्बोहाइड्रेट मिलता है, मक्के की रोटी हो चाहे वो गेहूं की रोटी हो, ठीक है ना। जब हम चावल खाते हैं तो कार्बोहाइड्रेट मिलता है, जब हम आलू खाते हैं, पोटैटो लेते हैं तो हमें कार्बोहाइड्रेट मिलता है, जब हम चीनी लेते हैं तो हमें कार्बोहाइड्रेट मिलता है, जब हम गुड़ खाते हैं तो हमें कार्बोहाइड्रेट मिलता है। इन सब चीज़ों की ज़रूरत क्यों होती है? क्योंकि कार्बोहाइड्रेट हमें एनर्जी देता है। हम दौड़ते हैं, खेलते हैं, काम करते हैं, पढ़ते हैं, जितनी भी चीज़ें हम करते हैं, हमारे शरीर को काम करने के लिए, चलने के लिए, दौड़ने के लिए, उछलने के लिए, चढ़ने के लिए, पढ़ने के लिए, सोने के लिए, हर चीज़ के लिए हमारे शरीर को एनर्जी की ज़रूरत होती है। किसी काम में कम एनर्जी चाहिए, किसी काम में ज़्यादा एनर्जी चाहिए, तो वो एनर्जी देने का काम कौन करता है? वो कार्बोहाइड्रेट करता है। अगर आप 10 दिन 12 दिन तक चीनी, चावल, रोटी, आलू ये सब चीज़ें खाना छोड़ देंगे तो आप देखेंगे आप चल नहीं पाओगे, आप सो नहीं पाओगे, आप कुछ नहीं कर पाओगे, क्योंकि आपके शरीर में एनर्जी नहीं होगी बच्चों। समझ में आया? तो एनर्जी का काम कौन करता है? कार्बोहाइड्रेट, ठीक है बच्चों। और शरीर की मरम्मत का काम कौन करता है? प्रोटीन। अच्छा, जब हम दूध लेते हैं या घी लेते हैं या हम ऑयल का प्रयोग करते हैं, चाहे वो सरसों का तेल हो या मूंगफली का तेल हो या फिर हम जो वेजिटेबल घी वगैरह होते हैं उनको इस्तेमाल करते हैं, उनसे क्या मिलता है? उनसे हमारे शरीर को मिलता है फैट, ठीक है ना। फैट का एक तो काम होता है एनर्जी देना, एनर्जी भी देता है, लेकिन सबसे पहले एनर्जी कौन देता है शरीर को? वो है कार्बोहाइड्रेट। और फैट का मुख्य काम होता है हमारी मसल्स को कैसा करना? सुदृढ़ करना, ठीक है ना। अब हमारे शरीर में जो मांस बनता है, ठीक है ना, मसल्स बनते हैं, उनके लिए ज़रूरत किसकी होती है? फैट की ज़रूरत होती है। वो क्यों? वो हमारे शरीर की सुरक्षा करते हैं, ठीक है ना। अगर किसी का शरीर बहुत दुबला पतला हो, अगर उसके चोट लग जाएगी तो हो सकता है कि उसके शरीर के अंदरूनी हिस्से भी डैमेज हो जाएं, ठीक है ना। लेकिन अगर जो शरीर से स्वस्थ है, थोड़ा सा तगड़ा है, अगर वो कहीं गिरेगा, चोट लगेगी तो क्या होगा? उसको केवल ऊपर ऊपर से जो है इंजरी होगी जो एक दो दिन में ठीक हो जाएगी, लेकिन उसके शरीर के अंदर जो बॉडी के आर्गन्स है ना, उनमें किसी प्रकार की कोई चोट नहीं आएगी। तो इसकी, इसके लिए बहुत मदद करता है फैट, समझ गए ना। इसी तरह से हमें विटामिन की ज़रूरत क्यों पड़ती है? विटामिन क्या करते हैं? विटामिन के बहुत सारे काम होते हैं, जैसे विटामिन ए। विटामिन ए की कमी अगर हो जाएगी तो क्या हो जाता है? व्यक्ति को दिखाई बहुत कम देता है, उसे नाइट ब्लाइंडनेस हो जाता है, समझ में आया ना। तो विटामिन ए भी बहुत ज़रूरी है। विटामिन ए किससे मिलता है? जब हम दूध पीते हैं तो विटामिन ए मिलता है, जब हम गाजर खाते हैं, चुकंदर खाते हैं तो इनसे हमें विटामिन ए मिलता है। और जो वेस्ट बंगाल वाले हैं वो लोग फिश खाते हैं, फिश के जो है लीवर से, से भी विटामिन ए मिलता है, ठीक है। दूसरा विटामिन क्या होता है? Vitamin B. अगर विटामिन बी की कमी हो जाएगी तो क्या हो जाएगा? एक डिसीज हो जाती है जिसको कहते हैं वेरी वेरी, ठीक है ना। वेरी वेरी में क्या होता है? उसका जो स्टमक होता है वो बहुत वीक हो जाता है, उसका डाइजेशन बहुत वीक हो जाता है, है ना। और जो है जो भी खाता है वो इनडाइजेस्ट रहता है, अच्छे से पचता नहीं है, शरीर को कुछ लगता नहीं है और पूरी बॉडी धीरे धीरे कमज़ोर होने लगती है, समझ गए। विटामिन सी, विटामिन सी किस में होता है? खट्टे फ्रूट्स में होता है, जो सोर फ्रूट्स होते हैं, जैसे आप क्या लेते हैं? नींबू, ठीक है ना, ऑरेंज है ना, लेमन लेते हैं, ऑरेंज लेते हैं, गुआवा लेते हैं। और सबसे ज़्यादा तो किस में होता है? सबसे ज़्यादा होता है वो कौन सी चीज़ है? आंवला। आंवले में सबसे ज़्यादा विटामिन सी होता है। और विटामिन सी हमारे शरीर में क्या करता है? विटामिन सी जब हमारे बॉडी में अच्छे से रहता है तो हमारे बॉडी का इम्यून सिस्टम अच्छा होता है। विटामिन सी से हमारा जो, आ, हमारे जो टीथ होते हैं, टीथ देखा है ऊपर जो है उसमें मसूड़े होते हैं, गम्स, वो स्ट्रांग होते हैं। अगर विटामिन सी की कमी हो जाएगी तो क्या होगा? गम्स वीक हो जाएंगे, गम्स से ब्लड भी आने लगता है। और विटामिन सी की कमी होगी तो अपने आप होंठ फटते हैं, बहुत सारी चीज़ें होती हैं, तो विटामिन की भी ज़रूरत होती है। विटामिन डी आपको दूध से मिलता है, ठीक है।
और खाने से भी मिलता है आपको। तो विटामिन डी की कमी हो जाने से हड्डियाँ कमज़ोर हो जाती हैं, समझ गए ना बच्चों? इसलिए विटामिन भी चाहिए और इसी तरह से मिनरल्स भी चाहिए। मिनरल्स में किस किस चीज़ की ज़रूरत पड़ती है? हमें ज़रूरत पड़ती है आयरन की, पोटेशियम की, ठीक है, फोलिक एसिड की, सोडियम की, मैग्नीशियम की, कॉपर की, बहुत सारी चीज़ें हमें ज़रूरत पड़ती है, कैल्शियम की, ठीक है। और आयरन का काम, आयरन और प्रोटीन मिलकर के ब्लड बनाता है, ठीक है ना। कैल्शियम जो होता है वो हड्डियों को बनाने में मदद करता है, ठीक है। पोटेशियम और सोडियम ब्लड में रहता है, जो हमारे जो है सारे मैसेज जो मिलते हैं शरीर को वो हमारे ब्रेन तक जाते हैं। तो ये सब मिनरल्स का काम होता है। अगर मिनरल्स की कमी हो जाएगी तो भी बहुत सारी समस्याएं हो जाती हैं, ठीक है ना बच्चों? समझ में आया? Do you think that our body needs different kind of food? हमने कहाँ से समझाना शुरू किया है? यहाँ से। Do you think that our body needs different kind of food for some special purpose? तो आपको पर्पज समझ में आ गया। अभी बहुत सारी देर हमने आपको यही बात बताई है बच्चों, ठीक है। अब हम अगला टॉपिक स्टार्ट करने जा रहे हैं, what do different food item contains. Means क्या हो गया इसका? जो डिफरेंट फूड आइटम्स हैं उनमें क्या-क्या होता है, ठीक है। We know that each dish is usually made up of one or more ingredient. हर एक भोजन एक या एक से ज़्यादा इंग्रेडिएंट से मिलकर बना होता है। Which we get from plants or animal, जो कि हमें या तो प्लांट से मिलता है या एनिमल से मिलता है, जैसा कि हम चैप्टर वन में पढ़ चुके हैं। These ingredient contain some component that are needed by our body. और इंग्रेडिएंट्स में क्या होते हैं, कुछ कंपोनेंट्स होते हैं जिनको अभी हमने कहा था ना न्यूट्रिएंट्स, जिनको हमने बताया था कौन-कौन से nutrients, carbohydrate, protein, fat, vitamin, minerals, ठीक है ना, that are needed by our body, ये हमारे शरीर के लिए आवश्यक होते हैं। These component are called nutrients, और इन कंपोनेंट्स को क्या कहते हैं, न्यूट्रिएंट्स कहते हैं। हिंदी में सुना होगा पोषक तत्व, क्या कहते हैं इनको, पोषक तत्व। The major.